नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel teaching exam overload पे। तो दोस्तों, आज से UPTET और CTET की क्लासेज स्टार्ट हो गई हैं। आज मैथ के अंतर्गत हम डेली टॉपिक वाइज क्लासेज पढ़ेंगे, जिसके अंतर्गत आज हम number system को पढ़ेंगे। तो आज से आपको क्लास की टाइम टेबल मैं भी आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा कि कौन सी क्लासेज कितने बजे से रहेंगी, प्रॉपर तरीके से प्ले लिस्ट के साथ आपको मिलेंगी। तो आज UPTET और CTET के अंतर्गत number system जहां से दो से तीन नंबर के प्रश्न हर बार पेपर में पूछे जाते हैं। तो आइए इस सेशन को स्टार्ट करने के पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। तो आज के टॉपिक का नाम है number system. Number system यानी संख्या पद्धति। तो संख्या पद्धति पहले हम आज जानते हैं संख्याओं को कितने भागों में बांटा गया है, इसको एक चार्ट के माध्यम से समझेंगे, समझेंगे हम लोग। संख्याएं, तो संख्याएं को दो भागों में बांटा गया है। एक होती है वास्तविक संख्याएं जिसको हम लोग रियल नंबर बोलते हैं, एक होती है काल्पनिक संख्याएं जिसको हम लोग इमेजिनरी नंबर बोलते हैं। तो संख्याएं कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की होती हैं, वास्तविक संख्याएं यानी रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर यानी काल्पनिक संख्याएँ। और इसी वास्तविक संख्याओं को भी दो भागों में बांटा गया है। वास्तविक संख्याओं को कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में बांटा गया है। एक होता है रेशनल नंबर जिसको हम लोग परिमेय संख्याएं कहते हैं, एक होता है इरेशनल नंबर जिसको हम लोग अपरिमेय संख्याएं कहते हैं। तो संख्याएं कितनी प्रकार से होती हैं? संख्याएं दो प्रकार से होती हैं। कौन कौन सी? रियल नंबर यानी वास्तविक संख्या और इमेजिनरी नंबर यानी काल्पनिक रेखा। और वास्तविक संख्या को भी दो भागों में बांटा गया है, यानी रियल नंबर को हम लोग दो भागों में बांटते हैं, एक को रेशनल नंबर, दूसरा इरेशनल नंबर यानी परिमेय और अपरिमेय संख्याएं। और रेशनल नंबर को कितने भागों में बांटा गया है? तो रेशनल नंबर को तीन भागों में बांटा गया है, प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, पूर्णांक संख्याएं। कितनी संख्याओं में? प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, पूर्णांक संख्याएं। तो तीन भागों में बांटा गया है। तो इसको यही इसका पूरा number system का चार्ट है, इसी से हम लोग को पढ़ना है। आगे एक एक करके हम टॉपिक डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग की मैथ बिल्कुल भी मैथ आप लोग की मान लीजिए बहुत आपको कुछ नहीं आता मैथ में, तो आप एकदम जीरो से हम लोग स्टार्ट करेंगे, जीरो से स्टार्ट करेंगे, जीरो से लेके हाई लेवल तक ले जाएंगे। आ, आप लोग अगर जितना मैं पढ़ाता चल रहा हूँ इतना आप लोगों ने कर लिया, UPTET CTET में आपके बहुत अच्छे नंबर गेन होंगे, क्योंकि मैं प्रॉपर तरीके से हर सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट बनाऊंगा और daily class one, class two, class three, class four करके ऐसे पूरा नंबर वाइज आपको प्लेलिस्ट में क्लासेज मिलेंगी और सबका पीडीएफ भी प्रोवाइड कराऊंगा टेलीग्राम पर। तो आप लोग बस चैनल के साथ जुड़े रहिए। वादा है नब्बे दिनों के अंदर आपको UPTET और CTET की जो पेपर होने वाले हैं, दिसंबर में CTET की परीक्षा होगी, अक्टूबर तक लास्ट आपको UPTET का नोटिफिकेशन भी देखने को मिल सकता है। तो इसमें आप लोग को बहुत हेल्प मिलेगी। तो हम लोग बात कर रहे थे संख्याओं के बारे में। तो संख्याओं को दो भागों में बांटा गया है, वास्तविक संख्याएं, काल्पनिक संख्याएं, रियल नंबर, इमेजिनरी नंबर। वहीं वास्तविक संख्याओं को दो भागों में बांटा गया है, कौन कौन सा? रेशनल नंबर यानी परिमेय संख्याएं, इरेशनल नंबर यानी अपरिमेय संख्याएं। और वहीं रेशनल नंबर यानी परिमेय संख्याओं को कितने भागों में बांटा गया है? तो परिमेय संख्याओं को हम लोग तीन भागों में बांटते हैं, एक प्राकृतिक संख्या यानी नेचुरल नंबर, पूर्ण संख्या यानी होल नंबर, और एक होता है पूर्णांक।
आप लोग इसको पढ़े भी होंगे। अभी हम नंबर लाइन जो दर्शाया जाता है अभी हम आगे उस पर चर्चा करेंगे। चलिए अब हम वास्तविक संख्याओं में सबसे पहले पढ़ेंगे रेशनल नंबर क्या होता है। तो ऐसी संख्याएं जिन्हें हम p अपान क्यू के रूप में दर्शा सकते हैं या दर्शाया जाता है उसको हम लोग रेशनल नंबर यानी परिमेय संख्याएं कहते हैं। तो ऐसी संख्याएं जिन्हें हम लोग p अपान क्यू के रूप में दर्शा सकते हैं या दर्शाया जाता है उन्हें हम लोग रेशनल नंबर कहते हैं। जैसे जैसे आप लोग जिस संख्या को हम लोग p अपान क्यू के रूप में दर्शाते हैं उनको हम लोग रेशनल नंबर कहते हैं। और एक चीज़ और याद रखिएगा, कभी भी जैसे p अपान क्यू के रूप में दर्शाते हैं ना, तो p अपान क्यू के रूप में दर्शाते हैं, q का वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक। Q की वैल्यू जीरो कभी नहीं होना चाहिए, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। Q की वैल्यू अगर जीरो रहेगी तो रेशनल नंबर नहीं माना जाएगा, ठीक। जैसे एग्जाम्पल में देखते हैं, जैसे दो बटा तीन, दो बटा तीन इसको हम लोग पी अपान क्यू के रूप में दर्शा सकते हैं ना, तो अभी एक रेशनल नंबर हुई। पाँच बटे छः यह भी रेशनल नंबर हुई। तीन बटा जीरो क्या है, रेशनल नंबर है? बताइए आप लोग। तीन बटा जीरो, तीन बटा जीरो क्या रेशनल नंबर है? हमने बताया था क्यू का मान जो होना चाहिए जीरो नहीं होना चाहिए, तो क्यू का मान तो यहाँ जीरो हो गया ना, इसको हम लोग पी अपान क्यू के रूप में लिखेंगे तो क्यू बराबर जीरो हो गया ना, तो यहाँ रेशनल नंबर नहीं होगी। लेकिन यही अगर हम लोग जीरो बटा तीन लिख दें तो क्या रेशनल नंबर है या रेशनल नंबर होगी, क्योंकि इसको हम लोग पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, ठीक। तो यहाँ से प्रश्न कई बार पूछा जाता है, तो आप लोग इसको जानते रहिएगा। बाईस बटा सात क्या है? बाईस बटा सात भी एक रेशनल नंबर है। बाईस बटा सात क्या है? बाईस बटा सात एक रेशनल नंबर है, ठीक। उसके बाद एक चीज और प्रश्न में पूछा जाता है बार बार पेपर में कि अंडर रूट नाइन क्या है? अंडर रूट नाइन क्या है बताइए आप लोग, अंडर रूट नाइन क्या है? अगर ऐसे अंडर रूट नाइन लिखा है तो क्या है, ये रेशनल नंबर है कि इरेशनल नंबर है, बताइए आप लोग। तो यार रेशनल नंबर होगा, कैसे होगा ये देखते हैं। Under nine, under root nine को जब हम लोग तोड़ेंगे तो यार तीन लिखा जाएगा, और जब बताया हूँ मैंने आपको तीन, अगर ऐसे संख्याएं भी लिखी रहेंगी या भी रेशनल नंबर है, क्योंकि इसके नीचे वन लगा रहता है, आप लोग को पता है ना, तो यह भी रेशनल नंबर हो जाएगी। तो हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, संख्याएं दो प्रकार से होती हैं, एक वास्तविक संख्याएं, एक काल्पनिक संख्याएं। एक इसको हम लोग रियल नंबर बोलते हैं, दूसरे को हम लोग काल्पनिक संख्याएं बोलते हैं। वही रेशनल नंबर यानी परिमेय संख्याएं और इरेशनल नंबर यानी अपरिमेय संख्याएं। रेशनल नंबर को हम लोग दो भागों में बांटते हैं, तीन भागों में बांटते हैं, प्राकृतिक संख्याएं जिसको हम लोग नेचुरल नंबर, पूर्ण संख्याएं, होल नंबर या पूर्णांक। और वास्तविक संख्याओं के अंदर हमने पढ़ा रेशनल नंबर, जिस संख्या को हम लोग पी अपान क्यू के रूप में दर्शाया जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेशनल नंबर बोलते हैं। और इस चीज क्यू का मान कभी जीरो नहीं होना चाहिए, जैसे दो बटा तीन, चार बटा तीन, पाँच बटा छः, under root nine, under root four, ये सब क्या होंगे, ये सब रेशनल नंबर होंगे। बाईस बटा सात ये भी रेशनल नंबर होगा। चलिए अब हम देखते हैं अपरिमेय संख्याएं यानी इरेशनल नंबर क्या है।
चलिए अब हम अपरिमेय संख्याएं देखते हैं। तो अपरिमेय संख्याएं यह होती हैं जिनको हम लोग पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिख सकते। ऐसी संख्याएं जिन्हें हम लोग पी अपान, अभी तक हम लोग ने परिमेय संख्याएं पढ़ा, ऐसी संख्या जिसको हम लोग पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं उसको हम लोग परिमेय संख्याएं कहते हैं। परिमेय संख्याएं कहते हैं। जैसे मैंने बताया था दो बटा तीन, चार बटा पाँच, पाँच बटा छः। इसके अलावा ऐसी संख्या जिसको हम लोग पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिख सकते उसको हम लोग अपरिमेय संख्याएं कहते हैं। जैसे अंडर रूट पाँच, अंडर रूट सात, अंडर रूट ग्यारह, पाई ई टी सी। तो या इसमें से एक प्रश्न हमेशा पूछा जाता है, पाई क्या है? पाई, पाई क्या है? तो पाई एक अपरिमेय संख्या है। पाई क्या है? पाई एक अपरिमेय संख्या है। ठीक, तो ऐसी संख्याएं जिसको हम लोग पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? अपरिमेय संख्याएं बोलते हैं। जैसे अंडर रूट पाँच, अंडर रूट पाँच को आप लोग तोड़ सकते हो? नहीं तोड़ सकते ना। अंडर रूट सात, अंडर रूट ग्यारह, पाई, ये सब अपरिमेय संख्याएं हैं। मान लीजिए यहीं पे मैं अंडर रूट तीन लिख दूं, ओ अंडर रूट चार लिख दूं, तो क्या अंडर रूट चार भी अपरिमेय संख्या हो जाएंगी? नहीं हो जाएंगी ना। अंडर रूट चार को जब हम लोग तो उसका वो निकालेंगे तो दो बचेगा और दो बटा एक हो जाएगा, तो परिमेय संख्याएं हो जाएंगी। इसलिए हम ऐसी जिसको तोड़ने पे पी अपान क्यू रूप में ना लिख सकें उसको हम लोग अपरिमेय संख्याएं बोलते हैं। जैसे अंडर रूट पाँच, सात, यहीं पाई के मान बाईस बटा सात लिख दें तो बाईस बटा सात क्या हो जाएगा? वह एक परिमेय संख्या हो जाएगी। ठीक, इसको हम लोग पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिख सकते ना, तो ये अपरिमेय संख्या हो जाएंगी। अब हम इसके अंदर वास्तविक संख्याओं के अंदर बात कर लेते हैं। तो परिमेय संख्याओं के अंदर कौन कौन सी आती हैं? जैसे प्राकृतिक संख्याएं हो गई, तो प्राकृतिक संख्या हम लोग किसको कहते हैं? ऐसी संख्याएं जो गिनने की प्रक्रिया करती हों उसको हम लोग क्या बोलते हैं? प्राकृतिक संख्याएं बोलते हैं। जो गिनने की, जो संख्याएं गिनने की प्रक्रिया करती हों उनको हम लोग प्राकृतिक संख्याएं बोलते हैं। या कि एक से लेके अनंत तक जितनी भी संख्याएं हैं सब प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। क्या? एक से लेके अगिनत संख्याएं जो हैं, जिसको हम लोग गिनने, जो संख्याएं गिनने की प्रक्रिया में आती हैं हमारे दैनिक जीवन में, जैसे हम लोग प्रयोग करते हैं पाँच, छः, आठ, अगिनत तक संख्याएं हैं ना, तो वही एक से लेके अगिनत संख्याएं जो हैं उन्हीं को हम लोग प्राकृतिक संख्याएं बोलते हैं। ठीक, एक चीज़ इसमें और याद कर लीजिएगा आप लोग, इसमें केवल धनात्मक पूर्णांक होते हैं, तो प्राकृतिक संख्याओं में केवल धनात्मक पूर्णांक होते हैं। ठीक, उसके बाद अब हम पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं, यानी होल नंबर किसको कहते हैं? तो ऐसी संख्याएं जिसको हम लोग जीरो से शुरू करते हैं, प्राकृतिक संख्याओं में जीरो को सम्मिलित कर देते हैं, उसको हम लोग पूर्ण संख्याएं कहते हैं। क्या कहते हैं? पूर्ण संख्याएं कहते हैं। जैसे जीरो से लेके अगिनत संख्याएं। उसके बाद हम लोग पूर्णांक संख्याएं, पूर्णांक संख्याएं किसको कहते हैं? जिस संख्या में पूर्ण संख्या प्लस प्राकृतिक संख्या प्लस ऋणात्मक संख्या तीनों को सम्मिलित कर लिया जाता है उसको हम लोग पूर्णांक संख्याएं कहते हैं। क्या कहते हैं? पूर्णांक संख्याएं। जैसे नंबर लाइन जिसको हम लोग इंटीजर भी बोलते हैं, जैसे नंबर लाइन पे देखिए बीच में जीरो आता है, इस तरह पॉजिटिव यानी पॉजिटिव संख्याएं होती हैं, जैसे one two three four five लेके अगिनत तक होती हैं, इन्फिनाइट तक। वहीं इस तरफ ऋणात्मक संख्याएं होती हैं, जैसे माइनस वन, माइनस दो, माइनस तीन से लेकर ऋणात्मक अगिनत संख्याएं तक हो सकती हैं। तो नंबर लाइन पर जो संख्याओं को दर्शाया जाता है उसको हम लोग पूर्णांक संख्याएं कहते हैं। इसमें पूर्ण संख्या भी जीरो भी शामिल हो गया, प्राकृतिक संख्याएं वन टू थ्री फोर भी हो गया, ऋणात्मक संख्याएं minus one, minus two, minus three अगिनत संख्याएँ हो गई। इन सबको हम लोग क्या कहते हैं, पूर्णांक संख्याएँ कहते हैं। इसके बाद हम लोग सम संख्या की बात करते हैं। तो सम संख्या क्या है? ऐसी संख्याएं जो दो से पूरी तरह से विभाजित हो जाती हैं, ऐसी संख्याएं जो दो से पूरी तरह विभाजित हो जाएं उसको हम लोग क्या कहते हैं, सम संख्या कहते हैं। जैसे दो, चार, छः, आठ, दस, ई टी सी, ये सब क्या हैं, सब प्राकृतिक संख्याएं हैं। यानी जो संख्या को दो से विभाजित करने पर पूरी तरह से कट जाए, कोई शेषफल ना बचे, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सम संख्या बोलेंगे। ठीक, उसके बाद आता है विषम संख्या क्या होती है। तो विषम संख्याएं जो, जो दो से विभाजित ना हो, जो संख्याएं दो से विभाजित ना हो उनको हम लोग क्या बोलेंगे, विषम संख्या बोलेंगे। जैसे सात, तेईस, इक्कीस, तीन, मतलब दो, दो से जो विभाजित ना हो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, विषम संख्या बोलेंगे। एक प्रश्न यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग स्टार लगा के लिख लीजिएगा। जीरो एक सम संख्या होती है। जीरो क्या होती है, जीरो एक सम संख्या होती है। ठीक, अब हम चलिए आगे देखते हैं। अब हम भाज्य संख्या के बारे में बात करते हैं। तो भाज्य संख्या क्या होती है? भाज्य संख्या वह होती है जो संख्या एक व स्वयं के अलावा किसी एक अन्य संख्या से भी कटे, उसको हम लोग भाज्य संख्या कहते हैं। ऐसी संख्या जो एक व स्वयं के अलावा, यानी वह खुद से, उसके अलावा एक से, उसके अलावा किसी और एक संख्या से कटे, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, अभाज्य संख्या बोलेंगे। जैसे जैसे एग्जाम्पल में देखते हैं, जैसे बारह हो गया, बारह एक से भी कटेगा, खुद से भी कटेगा, इसके अलावा किसी एक संख्या से और कटना चाहिए, तो किससे बताइए आप लोग, तीन से भी कट जाएगा, दो से भी कटेगा, तो इसके अलावा किसी एक और संख्या से कट रहा है ना, तो यह भाज्य संख्या हो जाएगी। जैसे छः हो गया, छः एक से भी कटेगा, स्वयं से भी कटेगा, इसके अलावा दो से भी कटेगा, तीन से भी कटेगा, यानी वो तीन संख्याओं से कट रहा है ना, तो यह अभी भाज्य संख्या कहलाएगी। ठीक, अब यहाँ से एक प्रश्न बनता है, मान लीजिए अगर भाज्य संख्या से आपसे प्रश्न पूछा जाएगा तो भाज्य संख्या से यही प्रश्न पूछा जाएगा, सबसे छोटी भाज्य संख्या कौन सी है। तो इसको आप लोग स्टार लिख के लिख लीजिएगा, सबसे छोटी जो भाज्य संख्या होती है चार होती है। क्या होती है? चार होती है। ठीक, अब हम आभास संख्या के बारे में बात करते हैं। तो वह संख्या जो एक व स्वयं के अलावा किसी और संख्या से विभाजित ना हो, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, आभास संख्या बोलेंगे। ऐसी संख्या जो एक व स्वयं के अलावा किसी अन्य संख्या से ना कटे, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, आभास संख्या बोलेंगे। जैसे दो, दो एक से कटेगा और स्वयं से कटेगा, इसके अलावा किसी संख्या से दो कटेगा नहीं कटेगा, तो आभास संख्या कहलाएगी। तीन खुद से कटेगा, उसके अलावा एक से कटेगा, इसके अलावा किसी संख्या से नहीं कटेगा, तो यह भी आभास संख्या कहलाएगी। ऐसे पाँच, सात, ग्यारह, तेरह इत्यादि भी आभास संख्या कहलाएंगे। ठीक, अब यहाँ से एक पॉइंट और नोट कर लीजिए आप लोग स्टार लगा के, यहाँ से प्रश्न पूछा जाएगा सबसे छोटी आभास संख्या कौन सी होती है। कई बार पेपर में UPTET CTET में पूछा गया प्रश्न है। तो सबसे छोटी आभास संख्या दो होती है। क्या होती है? दो होती है। ठीक, अब साभास संख्या क्या होती है, यानी को प्राइम जिसको हम लोग बोलते हैं। तो आप लोग ने पढ़ा भी होगा ना, जिसका एचसीएफ निकालने पर एक आए उसको हम लोग को प्राइम भी बोलते हैं। जैसे दो प्राकृतिक संख्या जिनका एक के अलावा कोई और उभयनिष्ठ गुणनखंड ना हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग साभास संख्या बोलते हैं। जैसे दो चार, इसका आप लोग एचसीएफ निकालोगे कितना आएगा, एक ही तो बचेगा। उसके बाद दो तीन हो गया, दो नौ हो गया, तो ऐसी संख्याएं जिसका एचसीएफ एक हो तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, साभास संख्याएं कहलाएंगी। ठीक, तो आज के Number system के अंदर का आप लोग, हम लोग ने क्या पढ़ा था, हम लोग ने पढ़ा था संख्याएं कितने प्रकार होती हैं। तो संख्याएं दो प्रकार की होती हैं, एक रियल नंबर, एक इमेजिनरी नंबर, यानी वास्तविक संख्याएं, काल्पनिक संख्याएं। वास्तविक संख्याओं में भी हम लोग ने पढ़ा अपरिमेय संख्याएं और परिमेय संख्याएं। उस परिमेय संख्याएं कैसी होती हैं, जो जिसको हम लोग पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, और अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं, जिसको हम लोग पी अपान क्यू के रूप में नहीं लिख सकते। उसके बाद हमने प्राकृतिक संख्याएँ पढ़ी। प्राकृतिक संख्याएँ क्या होता है, ऐसी संख्याएँ जो हम लोग गिन अपने दैनिक जीवन में गिनते हैं, यानी एक से लेकर अगिनत संख्याएं जो हैं उनको हम लोग प्राकृतिक संख्याएं कहते हैं। इसमें केवल धनात्मक पूर्णांक ही होते हैं। उसके बाद हम लोगों ने पूर्ण संख्या पढ़ा। जब प्राकृतिक संख्याओं में जीरो को सम्मिलित कर दिया जाए तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, पूर्ण संख्याएं बोलेंगे। पूर्णांक संख्याएं क्या होती हैं, पूर्ण संख्या, प्राकृतिक संख्या और ऋणात्मक संख्या जब तीनों को मिला लिया जाता है तो उसको हम लोग पूर्णांक संख्या बोलते हैं। जैसे जीरो भी सम्मिलित हो गया, वन टू थ्री से लेके अगिनत संख्याएं प्राकृतिक आ गई, वहीं ऋणात्मक संख्याएं minus one minus two three से लेके माइनस अगिनत संख्याएं तक हो गई, तो यह पूर्णांक संख्याएं कहलाती हैं। उसके बाद हम लोगों ने सम संख्या पढ़ा। सम संख्या क्या होती है, जो संख्या दो से पूरी तरह से विभाजित हो जाए उसको हम लोग सम संख्या कहते हैं। जैसे दो चार छः आठ दस बारह, तो इन सबको हम लोग क्या बोलते हैं, सम संख्या कहते हैं। उसके बाद हम लोगों ने विषम संख्या पढ़ा। विषम संख्या क्या होती है, ऐसी संख्याएं जो दो से विभाजित ना हो उनको हम लोग क्या कहते हैं, विषम संख्याएं बोलते हैं। जैसे तीन सात तेईस इक्कीस आदि, दो से कटेगा नहीं कटेगा ना, तो यह विषम संख्याएं कहलाएंगी। एक एक पॉइंट हमने और पढ़ा स्टार लगा के कि जीरो एक सम संख्या होती है। जीरो क्या होती है, जीरो एक सम संख्या होती है। उसके बाद हम लोगों ने भाज्य संख्याएं पढ़ी। भाज्य संख्याएं ऐसी संख्या जो एक व स्वयं के अलावा किसी एक और संख्या से कटे उसको हम लोग भाज्य संख्या कहलाते हैं। जैसे बारह छः चार आठ इत्यादि। सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है, चार होती है। उसके बाद हम लोगों ने आभास संख्या को पढ़ा। आभास संख्या क्या, कौन सी संख्या होती है, ऐसी संख्या जो एक व स्वयं के अलावा किसी अन्य संख्या से ना कटे उसको हम लोग आभास संख्या कहते हैं। जैसे दो तीन पाँच सात ग्यारह इत्यादि आदि संख्याएं आभास संख्या कहलाती हैं। सबसे छोटी आभास संख्या कौन सी होती है, तो सबसे छोटी आभास संख्या दो होती है। इसके बाद हम लोगों ने साभास संख्या पढ़ा। ऐसी संख्याएँ जो प्राकृतिक संख्या जिनका एक के अलावा कोई और उभयनिष्ठ गुणनखंड ना हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, साभास संख्याएं बोलते हैं। जैसे दो दो बटा चार क्या है, इसका आप लोग निकालोगे क्या, या साभार संख्या कहलाएगी? नहीं होगा ना, इसका फैक्टर गुणन एच सी एफ एक नहीं आएगा। दो और तीन का निकालोगे एक आएगा, तो, तो यह लिए या साभार संख्या कहलाएंगी। तो आज हमने Number system को पढ़ा। अब आज से आप लोगों की CTET और UPTET की प्रॉपर तरीके से टॉपिक वाइज क्लासेस मैंने स्टार्ट कर दी है। सबकी प्लेलिस्ट बनाऊंगा प्रॉपर तरीके से, class one, class two, class three करके सबके नंबर से आपको प्लेलिस्ट में क्लासेस मिलेंगी। बस आप लोग तीन महीने हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। वादा करता हूं इस बार CTET में भी आप अपना 120 से 25 प्लस नंबर लाओगे, UPTET में भी आप लोग अच्छे नंबर के साथ पास होगे। तो बस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे रहिए, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। आज के सेशन को हम यहीं समाप्त करते हैं। कल फिर मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।